हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल STUDY MITRA में। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी को पता है कि हिन्दी साहित्य के इतिहास से बीस क्वेश्चन यहाँ पे डेली आ रहा है। तो वैसे अभी हम लोग जो पढ़ रहे हैं वह पढ़ रहे हैं हिंदी भाषा और उसका विकास। तो इसमें हम लोग कुछ ऑब्जेक्टिव को देख रहे हैं। तो ऑब्जेक्टिव जो हम लोग देख रहे हैं, तो आज थोड़ा सा मुझे लगा कि ऑब्जेक्टिव तो हम लोग कर रहे हैं, लेकिन बहुत ऐसे लोग होंगे जिनको कि ये समझ में नहीं आ रहा होगा, बिल्कुल नया नया लग रहा होगा वर्ड सब सुनने में, तो क्या है। तो इसको थोड़ा सा जानने के लिए थोड़ा सा मैं सोची कि इसमें थोड़ा सा आप लोग को परिचय करवा दूं ताकि आप लोग को समझना आसान हो। तो आज हम लोग जानेंगे हिंदी भाषा और उसका विकास का जो चरण था वह क्या था और क्या है अपभ्रंश, क्या है अवहट्ट, ये सभी जानेंगे, थोड़ा थोड़ा परिचय। और वैसे अगर आपको पूरा अगर अच्छे से अगर आपको जानना है तो आप किसी भी किताब को उठाइए, भाषा विज्ञान की किताब को और भाषा से रिलेटेड किताब को उठाइए, तो वहाँ पढ़ जाइए, तो आपको पूरी जानकारी वहाँ पे मिल जाएगी। वैसे थोड़ी सी जानकारी यानी कि थोड़ी थोड़ी जो मुख्य जानकारियाँ होती है वो मैं इसमें दूंगी, समझने के लिए ये काफ़ी है। और इस वीडियो के अंत में मैं एक क्वेश्चन भी आज पूछने वाली हूँ, तो पूरे अंत तक इस वीडियो को देखिएगा और उस क्वेश्चन का जवाब आप कमेंट बॉक्स में लिख के देते हैं, हमेशा की तरह कमेंट बॉक्स में लिख के आपको देना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हिंदी भाषा और उसका विकास, यानी कि अपभ्रंश, अवहट्ट सहित और पुरानी हिंदी का संबंध। तो क्या है संबंध? तो देखिए, भारतीय आर्य भाषा के तीन चरण हैं। भारतीय आर्य भाषा के कितने चरण हुए? तो तीन चरण हुए। कौन कौन से हुए? तो प्राचीन भारतीय आर्य भाषा, मध्य भारतीय आर्य भाषा, आधुनिक भारतीय आर्य भाषा। तो प्राचीन भारतीय आर्य भाषा के अंतर्गत क्या क्या है? तो प्राचीन भारतीय आर्य भाषा के अंतर्गत है वैदिक संस्कृत और लौकिक संस्कृत। इसमें क्या है? वैदिक संस्कृत समाहित है और लौकिक संस्कृत इसमें समाहित है। किसमें? प्राचीन भारतीय आर्य भाषा में। इसकी समय सीमा क्या है? तो इसकी समय सीमा है 2000 ईसा पूर्व से 500 ईसा पूर्व तक। 2000 ईसा पूर्व से 500 ईसा पूर्व तक। वहीं मध्य भारतीय आर्य भाषा की बात अगर की जाए तो इसमें क्या क्या है? तो इसमें है पाली, प्राकृत तथा अपभ्रंश की गणना की जाती है, जिसका प्रमाण हमें देखने को मिलता है अशोक के शिलालेख में। और इसकी समय सीमा क्या है? तो इसकी समय सीमा है 500 ईसा पूर्व से 1000 ईस्वी पूर्व तक। आधुनिक भारतीय आर्य भाषा की अगर बात कही जाए तो आधुनिक भारतीय आर्य भाषा की आ, में जो है आ, इसमें आ, इसका विकास जो माना गया है अपभ्रंश से हुआ है। आधुनिक भारतीय आर्य भाषा का विकास अपभ्रंश से हुआ और इसकी समय सीमा जो है वह है एक हज़ार से अब तक, यानी कि अभी की जो भाषा यूज, अभी की भाषा जो हम लोग उपयोग में लाते हैं, हम लोग जो प्रयोग करते हैं वह क्या है? आधुनिक भारतीय आर्य भाषा का ही एक रूप है। ठीक है, अब थोड़ा सा जानते हैं कि वैदिक संस्कृत और लौकिक संस्कृत में समाहित जो है ये क्या है, वैदिक संस्कृत और लौकिक संस्कृत। तो जान लेते हैं थोड़ा सा इसको।
तो प्राचीन भारतीय आर्य भाषा का प्राचीन नमूना या बोले कि बहुत ही पुराना नमूना जो देखने को मिलता है वह मिलता है वैदिक साहित्य में देखने को मिलता है। वैदिक साहित्य का सृजन जो हुआ है वैदिक संस्कृत से हुआ है और वैदिक संस्कृत को जैसे कि वैदिकी, वैदिक, छंदस या छंदास आदि नामों से भी जाना जाता है। और वैदिक साहित्य की बात कही जाए तो वैदिक साहित्य को तीन वर्गों में वर्गीकृत किया जा सकता है, जैसे कि संहिता, ब्राह्मण एवं उपनिषद। ये सब क्या है? ये सब वैदिक संस्कृत के अंदर आते हैं, ठीक है। जिसमें कि ऋग्वेद, ये सब जो हम लोग पढ़ते हैं, ऋग्वेद, आयुर्वेद, अथर्ववेद, ये सब क्या है? वैदिक संस्कृत है। वहीं अगर लौकिक संस्कृत की बात कही जाए तो लौकिक संस्कृत क्या है? तो प्राचीन भारतीय आर्य भाषा का वह रूप जिसका पाणिनि की अष्टाध्यायी यानी पाणिनि द्वारा रचित जो है अष्टाध्यायी, अष्टाध्यायी में विवेचन जो किया गया है जिस भाषा का, वह है लौकिक संस्कृत, वही कहलाता है लौकिक संस्कृत, ठीक है। और इसका अगर आपको अच्छे से जानना है तो आप बुक, आपको बुक पढ़ना पड़ेगा, तभी आप अच्छे से इसको जान पाएंगे। वैसे इतना काफ़ी है समझने के लिए कि वैदिक संस्कृत में है, यानी कि वैदिक काल में जो संस्कृत प्रयोग किया जाता था, यानी ऋग्वेद, आयुर्वेद, अथर्ववेद, ये सब जो है सब वैदिक संस्कृत के अंतर्गत आते हैं। वहीं अगर मध्य भारतीय आर्य भाषा यानी पाली, पाली, प्राकृत तथा अपभ्रंश की जो गणना की जाती है तो ये सब क्या है? तो भगवान बुद्ध के समय जो जिस भाषा का प्रयोग किया जाता था, यानी कि पाली का प्रयोग किया जाता था, प्राकृत का जो प्रयोग किया जाता था, तो ये सब क्या है? बौद्ध यानी बुद्ध के समय का या भाषा है ये। पाली का अर्थ ऐसे बुद्ध वचन भी होता है। तो ये सब जो है क्या है? बुद्ध, बुद्ध के समय की भाषाएं हैं जिस टाइम ये पाली, प्राकृत तथा अपभ्रंश की गणना की जाती है, जिसका कि प्रमाण यहाँ पे लिखा हुआ भी है ऐसे कि अशोक के शिलालेख में हमें देखने को मिलता है। और वहीं आधुनिक भारतीय आर्य भाषा क्या है? तो आधुनिक भारतीय आर्य भाषा है, सीधा सीधा मतलब है कि आधुनिक भारतीय आर्य भाषा का जो विकास हुआ है वह अपभ्रंश से हुआ है। वैसे आधुनिक भारतीय आर्य भाषाओं का सर्वप्रथम वर्गीकरण जो है डॉक्टर हर्नल द्वारा किया गया था सन 1880 ईस्वी में। और वैसे बहुत सारे विद्वान जो है आधुनिक भारतीय आर्य भाषा को अपने अपने ढंग से वर्गीकृत किए हैं। किसी ने पाँच, किसी ने चार, किसी ने तीन, तो अपने अपने ढंग से सबको इसका वर्गीकरण किए हैं। और इसकी समय सीमा क्या है वो आप सभी को पता है कि 1000 से अब तक की जो चल रही है समय सीमा वही है आधुनिक भारतीय आर्य भाषा की समय सीमा। अब है अपभ्रंश। तो अपभ्रंश किसे कहते हैं? तो इसका अर्थ ही होता है बिगड़ा हुआ। क्या अर्थ होता है अपभ्रंश का? बिगड़ा हुआ। कई बार ये क्वेश्चन में पूछा भी जाता है कि अपभ्रंश का अर्थ क्या होता है, इसका अर्थ होता है बिगड़ा हुआ, ठीक है। तो प्राकृत की तुलना जिस भाषा में प्राकृत की तुलना तुलना में जिस भाषा में ध्वन्यात्मक तथा व्याकरणिक परिवर्तन हो गया था उसे विद्वानों ने अपभ्रंश या अवहट्ट के नाम से अभिहित किया। तो एक बात आप जान लीजिए कि अपभ्रंश या अवहट्ट दोनों एक ही चीज़ है, दोनों में ज़्यादा कोई अंतर नहीं है। तो सबसे पहले अपभ्रंश का अर्थ ही होता है बिगड़ा हुआ, और प्राकृत की तुलना में यानी कि बुद्ध के समय की, यानी मध्य भारतीय आर्य भाषा के समय की जो भाषा थी, बुद्ध के समय की जो भाषा थी, प्राकृत की तुलना में जिस भाषा का ध्वन्यात्मक यानी ध्वनि के द्वारा या फिर व्याकरण की दृष्टि से जो परिवर्तन हो गया उसे विद्वानों ने क्या किया, अपभ्रंश या अवहट्ट के नाम से अभिहित किया। ठीक है, एक ये पॉइंट हो गया। दूसरा पॉइंट यह है कि अपभ्रंश जो है प्राकृत तथा आधुनिक भारतीय आर्य भाषाओं के बीच की एक कड़ी है। क्या है अपभ्रंश? प्राकृत तथा आधुनिक भारतीय आर्य भाषाओं के बीच की एक कड़ी है तथा प्रत्येक आधुनिक भारतीय आर्य भाषा का जन्म जो है किसी न किसी अपभ्रंश से हुआ है। वैसे हम लोग जान भी रहे हैं कि अभी हम लोग जो प्रयोग करते हैं, जिस हिंदी का प्रयोग करते हैं, तो वह किसी न किसी यानी कि आधुनिक भारतीय आर्य भाषा की जो भाषाएं हैं वह किसी न किसी भाषा का जन्म जो है अपभ्रंश से ही हुआ है, वही है। ठीक है, तो भारतीय आर्य भाषा का जन्म किसी न किसी अपभ्रंश से हुआ है। ये थे दो पॉइंट इसमें। अब है अवहट्ट। तो अवहट्ट क्या है? तो अपभ्रंश और आधुनिक आर्य भाषाओं के बीच की एक मिश्रित भाषा है जिसे कि परवर्ती अपभ्रंश या अवहट्ट कहा जाता है। यह क्या है? अपभ्रंश और आधुनिक भारतीय आर्य भाषाओं के बीच की एक मिश्रित भाषा है, यानी कि मिला हुआ भाषा है जिसे कि पर्वतीय अपभ्रंश या अवहट्ट कहा जाता है। अगर डॉक्टर सुनीति कुमार चटर्जी के अनुसार अगर इस भाषा को देखा जाए तो क्या है यह? इन्होंने कहा कि अपभ्रंश और आधुनिक आधुनिक आर्य भाषाओं के बीच की एक कड़ी को अवहट्ट कहा गया है। क्या कहा इन्होंने कि अपभ्रंश और आधुनिक आर्य भाषाओं के बीच की कड़ी को अवहट्ट कहा गया है, यानी अवहट्ट कहा है। ठीक है, चाहे वो अपभ्रंश और आधुनिक आर्य भाषा के बीच की जो कड़ी है उसे इन्होंने अवहट्ट के नाम से पुकारा। अब बढ़ते हैं आगे। अब है अपभ्रंश यानी कि अवहट्ट, चाहे अपभ्रंश या अवहट्ट, और हिंदी का अंतर संबंध क्या है? अपभ्रंश से हिंदी का संबंध ये जान लेते हैं। तो पहला पॉइंट है कि वस्तुतः हिंदी का विकास जो है अपभ्रंश के आधार पे ही हुआ है, या बोले कि अवहट्ट के ही आधार पे हुआ है। वस्तुतः हिंदी का विकास किससे हुआ है? अपभ्रंश के ही आधार पे हुआ है। और दूसरा पॉइंट है कि चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने परवर्ती अपभ्रंश को ही पुरानी हिंदी कहा है। इन्होंने क्या कहा? परवर्ती अपभ्रंश जो है वही है पुरानी हिंदी। और नेक्स्ट पॉइंट है कि आधुनिक हिंदी हिंदी के जो सर्वनाम अपभ्रंश से ही विकसित हुए हैं। हिंदी के जो सर्वनाम हैं वह किससे विकसित हुए हैं? अपभ्रंश से ही हुए हैं। जैसे कि हूँ बोला जाता है, तो हूँ को अभी हम लोग क्या बोलते हैं? हम बोलते हैं। पहले बोला जाता था मैं, मैं को बोलते हैं मैं, फिर मुझ, मुझ को बोलते हैं मुझे, तहु, पहले बोला जाता तहु, अब तहु को बोलते हैं तुम। तो ये सब क्या है?
हिंदी के सर्वनाम जो हैं अपभ्रंश का ही विकसित रूप है। पहले अपभ्रंश, उसके बाद हिंदी में जो सर्वनाम अभी यूज होता है, जैसे कि हम, मैं, मुझे, तुम, ये सब क्या है, अपभ्रंश के ही विकसित रूप हैं। अब है अपभ्रंश से आधुनिक आर्य भाषाओं का उद्भव। क्या है? अपभ्रंश से आधुनिक आर्य भाषाओं का उद्भव, या बोलें कि आधुनिक भारतीय आर्य भाषाओं का उद्भव विभिन्न क्षेत्रीय अपभ्रंशों से हुआ। जैसे कि यहाँ कुछ उदाहरण दिया हुआ है जो अभी हम लोग देखेंगे। तो चलिए देखते हैं। अपभ्रंश यहाँ पे लिखा हुआ है और उसके बाद लिखा है आधुनिक भाषाएं और उपभाषाएं। तो देखिए शौरसेनी अपभ्रंश, ठीक है, इसकी उपभाषाएं या फिर आधुनिक भाषाएं जो है वह क्या है, तो पश्चिमी हिंदी, राजस्थानी, गुजराती, ठीक है, शौरसेनी अपभ्रंश है। और उसकी आधुनिक भाषाएं देखी जाए या उपभाषाएं देखी जाए तो पश्चिमी हिंदी, राजस्थानी और गुजराती। नेक्स्ट है मागधी। तो मागधी जो है बिहारी, बंगला, ओडिशा और असमी, ये सब जो भाषाएं हैं अपभ्रंश की भाषाएं। मागधी जो थी वो आधुनिक भाषाएं में परिवर्तित हुई है। जो उद्भव हुआ है इसका क्या हुआ है, बिहारी, बंगला, उड़िया और असमी, ठीक है। नेक्स्ट है अर्धमागधी। तो अर्धमागधी पूर्वी हिंदी, अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी। फिर है महाराष्ट्री शौरसेनी, महाराष्ट्री शौरसेनी जो है अभी मराठी है ना। उसके बाद है बराचंड, बराचंड अभी है सिंधी। पचासी शौरसेनी अभी है लहंदा पंजाबी। और खस शौरसेनी अभी क्या है, पहाड़ी उपभाषा तथा भाषाएं बन चुकी है। तो ये सब थे, है ना, अपभ्रंश और आधुनिक भाषाएं और या उपभाषाएं। तो अभी उम्मीद करती हूँ कि आप लोग समझ गए होंगे भारतीय आर्य भाषा को, है ना। भारतीय आर्य भाषा तीन भागों में विभाजित है, प्राचीन भारतीय आर्य भाषा, मध्य भारतीय आर्य भाषा और आधुनिक भारतीय आर्य भाषा। अब थोड़े से कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं, दस क्वेश्चन। तो चलिए, क्वेश्चन है कि सिद्धों की अपभ्रंश रचनाओं का संपादन किसने किया? क्वेश्चन क्या है, सिद्धों की अपभ्रंश रचनाओं का संपादन किसने किया? तो ऑप्शन है हरप्रसाद शास्त्री ने, दूसरा है पांडुरंग गुने ने, तीसरा है हरि हीरालाल जैन ने, चौथा है राहुल संस्कृतानंद ने। तो सिद्धों की अपभ्रंश रचनाओं का संपादन किसने किया था? तो इसका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ए, हरप्रसाद शास्त्री ने। इन्होंने ही किया है सिद्धों की अपभ्रंश रचनाओं का संपादन, हरप्रसाद शास्त्री ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अपभ्रंश का वाल्मीकि किसे कहा गया है? ये सभी आप जानते होंगे अच्छे से और ये क्वेश्चन रिपीट भी हुआ है और आप लोग का रिवीजन भी हो जाएगा इसमें। तो अपभ्रंश का वाल्मीकि किसे कहा गया है? हेमचंद्र को कहा गया है, या फिर पुष्पदंत को कहा गया, या फिर स्वयंभू को कहा गया, या फिर मुनि राम सिंह को कहा गया। तो किसे कहा गया है? तो ऑप्शन नंबर इसका सी सही हो जाएगा, स्वयंभू को अपभ्रंश का वाल्मीकि कहा गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्वयंभू को अपभ्रंश का कालिदास तथा पुष्पदंत को भभूति किसने कहा? स्वयंभू को किसी ने कहा कि अपभ्रंश के ये कालिदास है और किसी और ये क्या पुष्पदंत को वो भभूति बोले। स्वयंभू को कालिदास और पुष्पदंत को भभूति, तो यह किसने कहा है? डॉक्टर राहुल संस्कृतायन ने कहा, या फिर हरप्रसाद शास्त्री ने कहा, या फिर डॉक्टर बागची ने कहा, या फिर डॉक्टर भयानी ने कहा। तो किसने कहा है? इसका सही ऑप्शन जो हो जाएगा option number D, doctor Bhayani ने कहा कि स्वयंभू जो है अपभ्रंश के कालिदास हैं और पुष्पदंत जो है वह भभूति हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पुअमचरियु के उत्तरार्ध भाग की रचना किसने की? पुअमचरियु के उत्तरार्ध भाग, यहाँ पे उत्तरार्ध भाग है, ठीक है। वैसे हम लोग जानते हैं कि पुअमचरियु की रचना किसने की है, तो स्वयंभू ने की है। उसी के उत्तरार्ध भाग की रचना किसने की है, तो किसने की है? तो पहला ऑप्शन है त्रिभुवन ने, दूसरा है पुष्पदंत ने, तीसरा है नामी साधु, चौथा है मार्कंडेय। तो किसने किया है? तो इसका जो उत्तरार्ध भाग की जो रचना किया गया है वह किया गया है त्रिभुवन के द्वारा। ऑप्शन नंबर इसका ए सही हो जाएगा। और ये जो है ना स्वयंभू के बेटे थे, यानी कि स्वयंभू का बेटा था ये त्रिभुवन, इन्होंने ही किया है पुअमचरियु के उत्तरार्ध भाग की रचना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दामोदर पंडित ने कौशल की भाषा को निम्नलिखित में से क्या कहा है? दामोदर पंडित ने कौशल की भाषा को निम्नलिखित में से क्या कहा है? अभिरोक्ति कहा, या फिर देसी भाषा कहा, या अपभ्रष्ट कहा, या फिर राजभाषा कहा। तो दामोदर पंडित ने कौशल की भाषा को क्या कहा है? तो इन्होंने कहा है अपभ्रष्ट। ऑप्शन नंबर सी इसका सही हो जाएगा, अपभ्रष्ट। और अपने ग्रंथ यानी कि इनका ग्रंथ जो है उक्ति व्यक्ति प्रकरणम, इसमें इन्होंने कौशल भाषा को अपभ्रष्ट कहा है, उक्ति व्यक्ति प्रकरण में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अपभ्रंश का सर्वाधिक विवादित पहलू निम्नलिखित में से कौन सा है? अपभ्रंश का सर्वाधिक विवादित पहलू जो कहा जाता है वह कौन सा है? प्राचीनता है, या फिर प्रामाणिकता है, या फिर साहित्यता है, या फिर अपभ्रंश के भेद हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर जो है डी सही हो जाएगा, अपभ्रंश के भेद। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उपनागर कहाँ की बोली है? तो उपनागर कहाँ की बोली है? या बिहार की है, या फिर सिंध की है, या फिर गुजरात की है, या फिर राजस्थान की है? तो यह जो है उपनागर राजस्थान की बोली है, बोली थी, ठीक है, राजस्थान की बोली थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिंधली सिंगली के आदि रूप को क्या कहते हैं? तो सिंगली के आदि रूप को क्या कहते हैं? तो सिंगली के आदि रूप को क्या कहते हैं जल्दी से बताते हैं। एलू कहते हैं, या फिर खस बोलते हैं, या फिर पचासी बोला जाता है, या फिर सौराष्ट्री बोला जाता है। तो सिंधी सिंधली के आदि रूप को कहा जाता है एलू। ऑप्शन नंबर इसका ए सही हो जाएगा, एलू।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्राकृतानुशासन के लेखक कौन है? तो प्राकृतानुशासन के लेखक कौन है? धनपाल हैं, यशकृति हैं, या फिर पुरुषोत्तम देव हैं, या फिर जिन पर्वत सूरी हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर जो है सी सही हो जाएगा। प्राकृतानुशासन के रचनाकार यानी लेखक कौन है? तो पुरुषोत्तम देव हैं। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका सही हो जाएगा। तो ये थे आज के वीडियो, बहुत ही अच्छा लगा होगा आप लोग को पढ़ के, उम्मीद करती हूँ समझ में भी आया होगा बहुत कुछ। तो चलिए फटाफट देर ना करते हुए आज का क्वेश्चन है कि किस विद्वान ने अपभ्रंश को देश भाषा नहीं माना है? ऐसे कौन से विद्वान हैं जिन्होंने अपभ्रंश को देश भाषा नहीं माना है? याद रखिएगा, नहीं माना है। एक तो क्वेश्चन था कि माना है, दूसरा क्वेश्चन था कि नहीं माना। ये बिल्कुल करेंट एकदम क्वेश्चन है, तो आपका जवाब इसको कमेंट बॉक्स में लिख के देना है और खूब मन लगा के पढ़िए इसी तरह से। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।